नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सोनवीर सिंह और स्वागत है आपका Sonvirtech यूट्यूब चैनल में। और ये wordpress website making series का वीडियो नंबर एट है और इस वीडियो में आज हम चर्चा करेंगे Advanced editor tool plugin के बारे में, जो कि एक क्लासिक एडिटर है। ठीक है, अगर आप wordpress यूज़ कर रहे हो तो आपको पता ही होगा कि classic editor and block editor क्या होता है। तो ये बहुत अच्छा प्लगइन है और इसके ऊपर चर्चा करेंगे। तो इसको अभी मैं इंस्टॉल एंड एक्टिवेट कर लेता हूँ। तो मैं अपनी वेबसाइट का जो डैशबोर्ड है उस पर मैं जाता हूँ, प्लगइन वाले सेक्शन में जाता हूँ और ऐड न्यू पर क्लिक करता हूँ। और यहाँ पर जो सर्च प्लगइन है यहाँ पर मैं डालता हूँ Advanced editor tools, राइट। ठीक है, तो यहाँ पर ये पहला प्लगइन आ गया है Advanced editor tool. इसका जो पहले नाम था वो TinyMCE था। इसको मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ और एक्टिवेट कर लेता हूँ। अभी सिर्फ मैंने इसको इंस्टॉल किया है, एक्टिवेट नहीं करता हूँ, बट इसको आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ मैं। ठीक है, अभी मैं जाता हूँ पोस्ट में। ठीक है, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट क्या है, ब्लॉक एडिटर आता है wordpress के साथ, तो मैं पोस्ट पर जाता हूँ और ऑल पोस्टेस ऐड न्यू को मैं राइट क्लिक करता हूँ और न्यू टैब में खोल लेता हूँ। ठीक है, तो अभी देखोगे यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट जो ब्लॉक एडिटर है, वैसे ब्लॉक एडिटर भी काफ़ी ठीक है, बट इसको चलाना थोड़ा सा क्लासिक एडिटर के कंपैरिजन में थोड़ा सा मुश्किल है। बट जो इसको चलाना सीख जाता है, जो चलाना इसकी हैबिट हो जाती है, उसके लिए काफ़ी कंफर्टेबल है। बट मैंने हमेशा से क्लासिक एडिटर में ही काम किया है, इसलिए मैं आपको क्लासिक एडिटर के बारे में बता रहा हूँ। अगर आप क्लासिक एडिटर या ब्लॉक एडिटर में और डिफरेंस करोगे तो दोनों में काफ़ी अंतर है। ठीक है, बट हम आज बात करेंगे क्लासिक एडिटर के बारे में। तो अभी जो बाय डिफॉल्ट जो एडिटर आ रहा है पोस्ट बनाने के लिए, पेजेस बनाने के लिए, वो ब्लॉक एडिटर आ रहा है, राइट। तो अभी क्या है कि हमें यहाँ पे कर रहा है क्लासिक एडिटर की बात, तो क्लासिक एडिटर को यहाँ पे मैं एक्टिवेट कर लेता हूँ। ठीक है, ये एडिट कर लिया, सॉरी एक्टिवेट कर लिया। इसके बाद क्लासिक एडिटर को हमें सेटअप करना है, उसकी सेटिंग्स में जाके कुछ चेंजेस करने हैं, तभी यहाँ पे ये यहाँ पे इफेक्ट होगा। ठीक है, तो अभी इसको क्या करता हूँ, बंद कर देता हूँ यहाँ से। और जो Advanced editor tool जो क्लासिक एडिटर है, इसकी सेटिंग्स पे आपको क्लिक करना है, नहीं तो आप सेटिंग में जाओगे तभी आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा। तो देखोगे साइड में सेटिंग्स में जाना है और Advanced editor tools इस पर क्लिक करना है। ठीक है, दोनों जगह कहीं भी क्लिक कर लोगे तो आपके सामने ये सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। अब यहाँ पे आपके सामने क्या है, ब्लॉक एडिटर है और क्लासिक एडिटर है, राइट। तो अभी क्या करना क्या है कि क्लासिक एडिटर पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे देखोगे यहाँ पे कुछ टूल्स हैं जो आपको जो पेजेस और पोस्ट बनाने में आपको हेल्प करते हैं। तो वो आपको कौन कौन से टूल चाहिए वो मैं बता दूंगा आपको अभी। ठीक है, इसके बाद करना क्या है, नीचे ऑप्शंस हैं, आपको पढ़ना तो पढ़ लीजिए, नहीं तो मैं इन पर सारे पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद इन पर भी, ठीक है, जो replace block editor with classic editor, जो ब्लॉक एडिटर है वो रिप्लेस हो जाएगा क्लासिक एडिटर से, राइट। इसके बाद यहाँ पे मैं इन पर चेक कर देता हूँ। Insert table, okay, attribute one right चाहिए मेरे को, ठीक है। अगर आपको इनमें समझ नहीं आ रहा तो जो जो मैं चेक करते जा रहा हूँ आप उन पर चेक कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पे देखोगे जो फॉन्ट साइज़ है, ठीक है, वो भी आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे कुछ ऑप्शंस हैं। अब ये ऑप्शंस कहाँ रिप्लेस होते हैं, सॉरी आपको दिखते हैं, वो मैं आपको दिखाता हूँ। अभी इतना करने के बाद आपको सिंपल सेव करना है। मैं सेव कर देता हूँ, सेव हो गया है। अभी मैं फिर से पोस्ट में जाता हूँ और ऐड न्यू कैटेगरी पे क्लिक करता हूँ। अभी देखना आप, अब यहाँ पे कुछ इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ पे जो ऑप्शन दिख रहा है ये क्लासिक एडिटर है, जो मैंने आपको जस्ट पहले दिखाया था वो ब्लॉक एडिटर था। तो क्लासिक एडिटर लाइक आपके जो एम एस वर्ड होता है या नोटपैड होता है, इस तरह से आपको कुछ लिखना है तो बहुत काफ़ी ईजी होता है आप लिखना, ठीक है। यहाँ पे आपको ब्लॉक्स नहीं बनाने पड़ते, वहाँ पे क्या पर्टिकुलर ब्लॉक्स को एडिट करना पड़ता है, यहाँ पे बहुत ईजी है लिखना, काम करना, ठीक है। तो यहाँ पे आपके सामने क्या ये आ गया, ठीक है, आपके सामने यहाँ पे ये क्लासिक एडिटर आ गया। क्लासिक एडिटर के आपके मेन्यूज आ गए यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पे टूल्स आ गए, ठीक है, जैसे पैराग्राफ हो गया, बोल्ड, इटैलिक, ठीक है। अब आपको अंडरलाइन चाहिए, कलर चाहिए, तो वो यहाँ पे है नहीं यहाँ पे, ठीक है। तो वो कैसे सेटअप करना है, तो वो उसकी सेटिंग में जाके सेट करना है। तो अभी देखो मैं वापस इसकी सेटिंग में जाता हूँ, क्लासिक एडिटर पर क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पे मुझे टूल्स को अरेंज करना है, जो जो टूल्स मुझे चाहिए ज़्यादा प्रायोरिटी पर काम करने के लिए उन्हें मैं टॉप पर रखूँगा, बाकी को मैं नीचे रखूँगा, ठीक है। और आपको जो जो लगता है कि फ्रिक्वेंटली आप यूज़ करते हो जिन ऑप्शंस को, उन्हें आप रख लीजिए, बाकी को मत रख लीजिए, ठीक है। तो करना क्या है मैं आप बताता हूँ आपको। जैसे कि अंडरलाइन, तो मुझे अंडरलाइन चाहिए तो मैं क्या करता हूँ, अंडरलाइन को ड्रैग करता हूँ और बोल्ड के बाद छोड़ देता हूँ, ये आ गया। इसके बाद यहाँ पर मुझे कट भी चाहिए, वो तो मैं शॉर्टकट से कर लूँगा, कॉपी भी नहीं चाहिए, पेस्ट भी नहीं चाहिए, ये नहीं चाहिए मेरे को। हाँ, ये हॉरिजॉन्टल लाइन चाहिए तो हॉरिजॉन्टल लाइन को यहाँ पे मैं लेके आ जाता हूँ, राइट। इसके बाद यहाँ पर ये वाला कौन सा ऑप्शन है भाई, यहाँ पे टेक्स्ट कलर है, टेक्स्ट कलर बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, तो मैं यहाँ पे इसको यहाँ पर रखता हूँ, राइट। <clears throat> इसके बाद टेबल को मैं उठा के ऊपर रखता हूँ लाइन से। जो जो टूल्स सॉरी जो जो ऑप्शंस टूल मुझे चाहिए मैं उन्हें पहले रखूँगा, बाकी को मैं बाद रखूँगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर ये भी नहीं चाहिए मेरे को, आपको जो जो चाहिए आप चाहो तो इन सबको रख लीजिए, चलो मैं सबको रख लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सारे टूल रख लिए हैं और इसको मैं सेव कर देता हूँ, ठीक है। ये सेव कर दिया। अभी इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ तो अभी आप देखोगे कि आपके सामने सारे ऑप्शंस आ गए। आप इन्हें रीअरेंज भी कर सकते हैं, इन्हें आप रीअरेंज भी कर सकते हैं। वो कैसे करना है, जैसे कि यहाँ पर मुझे ये वाले ऑप्शन चाहिए, ठीक है। तो अभी मैं इसको फुल स्क्रीन कर देता हूँ। देखो व्यू में जाना है आपको और फुल स्क्रीन करना है। अभी आपको ये जो ऑप्शन है इसके पीछे चाहिए, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जाता हूँ, क्लासिक एडिटर में जाता हूँ। इसके बाद जो फॉन्ट फैमिली है ये मैं इस ऊपर कर देता हूँ।
ठीक है, पैराग्राफ के बाद और फॉन्ट साइज़ को मैं यहाँ पे कर देता हूँ, राइट, ये हो जाएगा। फॉर्मेट को मैं आ, सबसे चलो इसको इसकी ज़रूरत नहीं है क्योंकि मेरा तो यही मानना है इसकी ज़रूरत नहीं है, इसको नीचे रख लेता हूँ, इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और बाकी ये जो है इन्हें मैं यहाँ पर रख लेता हूँ, ठीक है। इनकी आवश्यकता आपको बहुत कम पड़ेगी या कि ना के बराबर पड़ेगी। ये हो गया रीअरेंज, फिर से सेव कर देना है। मैं फिर से जाता हूँ और उसको फिर से रिफ्रेश कर लेता हूँ, ठीक है। इसको मैं फुल करता हूँ। अभी देखोगे कि ये सारे ऑप्शंस आपके यहाँ में आ गए। अब इन ऑप्शंस की मदद से आप बहुत अच्छा यहाँ पे कंटेंट लिख सकते हो। अब एग्जाम्पल के तौर पे अभी फ़िलहाल मैं अपनी जो दूसरी वेबसाइट है उसको ओपन कर लेता हूँ। क्या कर दिया, और यहाँ से मैं कोई भी कंटेंट उठा लेता हूँ। चलो फ़ोटोशॉप को उठा लेते हैं। यहाँ से मैं इसको कॉपी करता हूँ, राइट, कॉपी किया और यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पेस्ट कर दिया। इसके बाद क्या देखो यहाँ पे क्या है कि आप इस ये पैराग्राफ हो गया और मुझे ये बनाना हेडिंग, तो मैं इसको हेडिंग इसको सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे हेडिंग थ्री दे देता हूँ, हेडिंग टू दे देता हूँ। इसका साइज़ आप यहाँ से डिसाइड कर सकते हो 24 पिक्सल। इसका जो फॉन्ट फैमिली है वो आप यहाँ से डिसाइड कर सकते हो, तो मैं यहाँ पे इसको दे देता हूँ, ठीक है। इसको कलर देना है तो आप कलर भी यहाँ से दे सकते हो यहाँ पे, ठीक है। कलर यहाँ पे ये आगे जो भी कलर आपको देना है यहाँ पे, राइट। तो ये बहुत अच्छा टूल लगा है मेरे को क्लासिक एडिटर, ठीक है, और मैं इसे काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ और आशा करता हूँ कि अभी तो मैंने आपको बेसिक बेसिक इसका ओवरव्यू दे दिया है कि इसको किस तरह से करना है, किस तरह से यूज़ नहीं करना है। तो ब्लॉक, अगर आपको ब्लॉक एडिटर यूज़ करना तो ब्लॉक एडिटर भी काफ़ी अच्छा है टूल बाय जो डिफ़ॉल्ट आता है wordpress के साथ, बट ज़्यादातर लोग क्लासिक एडिटर यूज़ करते हैं क्योंकि इसमें ज़्यादा ईजी होता है पेजेस और पोस्ट बनाना। इसके साथ ही साथ मैं आपको बता देता हूँ कि एक प्लगइन और मैं यहाँ पे इंस्टॉल कर लेता हूँ, क्योंकि उस प्लगइन पे अलग से वीडियो बनाना मेरे लिए लगता है कि एक वीडियो में तो कवर नहीं हो पाएगा, इसलिए और उस प्लगइन का नाम है एलिमेंटर, ठीक है। तो मैं जाता हूँ और ऐड न्यू, तो एलिमेंटर को भी साथ साथ में मैं यहाँ पे कर लेता हूँ, ठीक है। तो अभी हम एलिमेंटर का और इस टूल दोनों को मिला के हम पोस्ट बनाना चालू करेंगे। तो मैं कोशिश करूँगा कि अगले वीडियो में एक अच्छी सी पोस्ट बनाऊं, ठीक है। फिर हम धीरे धीरे जैसे ये सीरीज़ आगे बढ़ाते जाएंगे तो प्लगइन्स को अपने को ज़रूरत के हिसाब से डाउनलोड एंड इंस्टॉल करते जाएंगे।
तो यहाँ पे ये इंस्टॉल हो गया, एक्टिवेट कर लेता हूँ, ठीक है। और एलिमेंटर पे हम बात करेंगे जब हम पोस्ट या पेजेस बनाएंगे तो धीरे धीरे हम बात करते रहेंगे। एलिमेंटर एक ऐसा टॉपिक है जिस पर पूरी की पूरी एक सीरीज़ बनाई जा सकती है पचास सौ वीडियोज़ की, ठीक है। तो अभी इसके बारे में ज़्यादा बात करना वीडियो को लंबा करने के बराबर है। तो आशा करता हूँ कि ये जो वीडियो है, जानकारी है, आपको अच्छी लगी होगी। वैसे तो बेसिक और छोटी सी जानकारी थी, पर आशा करता हूँ अच्छी लगी होगी। और अगर अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो। तो thank you for watching this video.